प्रदेश में मॉडिफाइड लॉकडाउन शुरू हो चुका है। इसके बाद प्रदेश में कई सेवाएँ शुरू हुई हैं, जिन्हें खुलना आवश्यक भी था, लेकिन इसका दूसरा असर भी राजधानी में देखने को मिल रहा है। राजधानी की वो सड़कें जहाँ लॉकडाउन के चलते इक्का दुक्का वाहन ही बाहर निकल रहे थे, लेकिन मॉडिफाइड लॉकडाउन के बाद शहर की सड़कों पर वाहनों की लंबी लंबी कतारें लग गई और प्राइवेट संस्थानों में काम करने वाले लोगों की भीड़ भी सड़कों पर दिखाई दी।
प्रदेश में आज से मॉडिफाइड लॉकडाउन लागू कर दिया गया है और ये मॉडिफाइड लॉकडाउन इसलिए लागू किया गया है ताकि आर्थिक स्थिति को सुधारा जा सके और उद्योग धंधों को शुरू किया जा सके। हालाँकि शर्तों के साथ उद्योग धंधों को और कुछ जो सेवाएँ हैं उनको इजाजत दी गई थी, लेकिन इस मॉडिफाइड लॉकडाउन का कुछ असर राजधानी की सड़कों पर देखने को मिल रहा है। अब तक लॉकडाउन में राजधानी की सड़कें सुनी नजर आती थी, इक्के दुक्के वाहन नजर आते थे, लेकिन आज इस मॉडिफाइड लॉकडाउन के चलते राजधानी की सड़कों पर काफी वाहन नजर आ रहे हैं। इस वक्त हम मौजूद है स्टेच्यू सर्किल पर, जहां का नजारा हम आपको दिखाएंगे कि इक्का दुक्का वाहन अब तक नजर आता था, लेकिन आज इस रियायत के चलते लोग कहीं ना कहीं घरों से निकल रहे हैं। जो प्राइवेट सेक्टर्स के लोग हैं उनको भी कहीं ना कहीं ये देखने को मिल रहा है कि बुलाया जा रहा है ऑफिस में। इसी के चलते आज राजधानी की सड़कों पर काफी संख्या में वाहन देखने को मिल रही है, कतारें देखने को मिल रही है, खूब सारे वाहन की आवाजाही हो रही है। हालांकि सरकार ने जो ये मॉडिफाइड लॉकडाउन लागू किया है उसका कहीं ना कहीं जो इरादा जो रखा गया था वो था कि कहीं ना कहीं जो उद्योग धंधे हैं, आर्थिक स्थिति है, उसको सुधारा जा सके और उनको भी शर्तों के साथ शहर के बाहर के जो उद्योग धंधे हैं, जो औद्योगिक इकाइयां हैं। लेकिन इस मॉडिफाइड लॉकडाउन के नाम पर लोग घरों से निकल रहे हैं। लगातार मुख्यमंत्री Ashok Gaholt भी अपील कर रहे हैं कि नागरिकों के लिए ये मॉडिफाइड लॉकडाउन नहीं है, आपको हमेशा के लिए इसके की तरह ही इसका पालन करना है। लेकिन कहीं ना कहीं आप देखेंगे किस प्रकार से लोग अब आज राजधानी की सड़कों पर निकल रहे हैं भारी तादाद में। कहीं ना कहीं जो अगर कम पिछले दिन से तुलना करें तो पहले यहाँ पर लॉकडाउन के चलते वाहन नजर नहीं आते थे, लेकिन आज काफी संख्या में यहाँ पर वाहन नजर आ रहे हैं। कहीं ना कहीं ये जो इतनी मेहनत की गई है लॉकडाउन में, वो कहीं ना कहीं इस पर पानी फिर सकता है। ऐसे में लोगों को समझना होगा और मॉडिफाइड लॉकडाउन में भी पहले की तरह ही पालना करनी होगी। कैमरा पर्सन रामकिशन के साथ पिंटू सिंह नरूका, A1TV, Jaipur.
तो चलिए Rajasthan में फिलहाल इतना ही, लेकिन खबरों का सिलसिला जारी रहेगा। नमस्कार।